अब अलिम लिए अाज हम देखने वाले हैं आपका करेंट डिफरेंशल रिले जो नॉरमली ्चल डिफरेंशल रिले ही होता देखने वाले हैं आपका परसेंटेज डिफरेंचिल रीले फिर बायस डिफरेंचिल रिले थीक है और तीसरा आपका इंडक्शन डिफरेंचिल रिले ठीक तीन टाप नियुट रीले आज देखेंगे इस पार लगवक्ष अपर प्रिंसिपल सेमी है एक इंडक्शन को रिले और आपका करिंटेटि एक कैसे फंक्षन करता क्या होता है और उसके बाद इसकी लूपोलूप्स लूप्वाइन उनको देखते उनको समझने के बाद उसके अधार पर हम ने जो नीजए रिले इज़ा इजात किया जो कि आपका यजो स्कृतमें रहा है तक रहन यहांय कि दौनो डे बीच में आपका क्या है प्रोटेक्टेट हीं कि एक इससि का स्बूस्टे में जो करको दो कतिकन रहा है है थिते थित्त शीटि एल्मेंट में वह आता है जैसे कि आपका जनरेटर हो गया ज़गया जास्मिशन लाइन हो गया धिर एक रिले ऑपरेटिंग को लगा देंगे ठीक है रिले ऑपरेटिंग को अब क्या होता है चुकि यह तो था इसका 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 नाम है इसका नाम क्या है इसका नाम क्या होता है कि हम कंपैरिजन करते हैं क्या करते हैं कंपैरिजन करते हैं अब बात या कि कि से कंपैरिजन करेंगे क fret कि फेस्स होता है एसके कंपैरिजन से हम क्या करते हैं इस बने तो कि वह देखते हैं दिस का चारेंड डातकी है् Mexico किके ढूंसे जो कि यह थे डॉनों क्या है आपके पैलिट भायर गार्ट करेंट डाय that's अब हम जो यह केस देख रहे हैं हम जो यह केस देख रहे हैं इसमें क्या हो रहा है कि हमारा जो फॉल्ट है वो कहां हो रहा है अब यह क्या है अगर सपोज मान लो कि आपका जो फॉल्ट है वो यहां होता है और यह आपका क्या है आपका प्रोटेक्टेड जोन है ठीक है तो यह जो रिले ऑपरेटिंग कॉईल है उससे कोई करेंट नहीं प्लोगा तो यहां पर हमारा हो रहा है तो क्या होगा कि यहां इस लाइन में उस तरफ से करेंट आएगा और इस तरफ से करेंट आएगा मतलब यह क्या करता है कि यह जो करेंट है यह करेंट और इस ब्रांच का करेंट और इस ब्रांच का करेंट इन दोनों का डिफरेंस करेंट जो इसमें से फ्लो होगा और वो करेंट जो डिफरेंस करेंट होगा आई वन मानलो और आई टू मानलो यह आई वन और आई टू का जो डिफरेंस वेल्यू यहां से जो है करेंट है यहां से भी आई जा रहा है और दोनों कहां जा रहे हैं इस लाइन में इस तरह वाल्ट आ रहा है तो यह दोनों सीटी के क्रॉस करेंट तो सेम है इसके वज़े से एक एक्स्टर्नल लोड को अपन नॉर्मल केस की तरह डील करेंगा यह यह तो एक्स्टर्नल फॉल्ट के केस में यह आप्रेट नहीं करेंगा अब इंटर्नल फॉल्ट को देखता है अब चुकि अगर सपोज मान लो हमारा वही सिस्टम है हमारा सिस्टम वही है यहां पर फॉल्ट क्या है इंटर्नल फॉल्ट है इंटर्नल फॉल्ट है तो अब क्या होगा कि यह जो ट्रांस्मिशन लाइन है कि यहां एक जमद्र फॉल्ट होगा तो यहां से नोड पर क्या होगा के सी लगाद दो ठीक है अब चुकी यहां पर जो करेंट फलो हो रही है I1 प्लस आई यह जो करेंट है यह अगर परमीसिबल वेल्यू से जादा है तो आपका यह जो कौन से कोल है यह रिले सब्सक्राइब कर देखते ही वह बंद कर देगा इसमें कुछ और सी जोगो देखते हैं कोई डाउट है कि इसमें अब इसमें कुछ फॉल्ट सा होती हैं उनको समझते हैं जो फॉल्ट होती हैं उनको समझते हैं अच्छाइब जो डिफिकल्टी होती हैं डिवेंशब रोटेक्षिन सिस्टम के अंतरगाद div इव्ट थिप्रेंट्य इवाखेई हैं देखिए एक जो बिक्टते आती हैं हमको परी इसमांन पहला है आपको पहला है आपका अपका लेंट ओप ती तो यह मतलब है हमने हम इसमें हमने देखा है यह हमारा और यहां पर वह एलिमेंट है जिसका प्रोटेक्शन कर रहा है और यह बीच में आपको क्या है कि अब क्या हो रहा है कि यह जो पाइलेट व्यर है इसका जो लेंथ इस चुन्टर पॉइंट से और इस ट्रांस्वांस साथ ड्रांस है वह इन दोनों किया होता है ऑपरेटिंग कोईल से ब्ले ऑप्रेटिंग कोईल तो फो कभी कभार क्या हो जाता कि वो पॉज़बल नहीं हो पाता कि लेंद से हो जाए तो अगर आपके लेंद में डिफरैंश है तो इससे क्या होगा कि आपका जो डोनों का पुटेंशिल जो है ना डाइग्राम में जो डोनों सीटी से वह सेम नहीं रहता है एक सब्सक्राइब होगा तो उससे क्या होगा अब बात कि आते है कि सर इसको कैसे कर सकते हैं इस प्रॉब्लम को सॉल सब्सक्राइब कर सकते हैं अब सेकंड आता है आपका सीटी रेश्यो एरर्स ड्यूरिंग शॉर्ट सरक्रिस यह जो है सीटी रेश्यो एरर यह वन अब इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसी सीटी देश्यो के वजह से ही आपका सब्सक्राइब हमको जादा मैसूस हुए मतलब यह जो है बहुत बढ़ा दिकत तो इसमें क्या होता है कि हम को दोनों सेटी को क्या है होना चाहिए दोनों एक जैसे हो और वास कि दोनों का वोल्टेज मिझे सोगा को कि दोनों का चाहिए और जो गौरेंट है वह सेम नहीं होगा प्यूंकि हम्हों जो होगी तो इसके वगे से हमको क्या होगा कि रिले तो यह क्या होता है यह हमारे लिए क्या है मतलब इसके वज़े से क्या होता है फॉल्ट ना होने के बाद भी क्या होगा अब तो इस चीज को हमको कि दूर करने के लिए ही हम क्या यूज करते हैं हम यूज करते हैं परसेंटेज डिफरेंशियल प्रोटेक्शन और इसके अलावा भी कुछ और काम कर सकते हैं जैसे कि दिस सीटीज यूज में है आल्मोस्ट एक्वल रेशियो अंडर नॉर्मल करेंट रहता है तो रेशियो ज मैं और है चाहिए जाब पोड़ता है रेलेज बॉस्ट को जादा होता है तो जाउब का सितो इस च्रशार और थी पर इस को ने क्यों तो असफिके app कि दोनॉरों सेम आउलपूट नहीं देंगे जब थैश्याइस तो इसको बोलते हैं रेशम ए Videos यह आपकी जुख स्टिक्स जी इसकी उसके डिफरेंस दोनों सुख इसके डिफरेंस ऑसको बढा देता है यह देगे तो की मैगनेटीक जिसमें की आल्टरनेटिंग कॉंटिटीज ना हो अनुप इसमें क्या बडिफरेंस आ जाता है अब जो आपका नेक्स्ट है आपका कि सच्चरेशन आफ मैंनेटिक सर्कृट्स आफ दी सीटीग ठीक है इसमें क्या होता है यह जो मैंने इक सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने के लिए हम पर्सेंटेज डिफरेंशल प्रोडेक्शन यूज करते हैं तो यह सारी जो है प्रॉब्लम्स आती है किसके साथ डिफरेंशल प्रोडेक्शन के साथ इसलिए हम क्या यूज करते हैं पर्सेंटेज डिफरेंशल प्रोडेक्शन करते हैं